हेलो दोस्तों, Education Ka Adda चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है और आप हैं शाला सिद्धि के वेब पेज पर। जैसा कि हम अपना डाइस कोड डाल रहे हैं जो कि हमारा यूज़र आईडी है और पासवर्ड जो है गलत बता रहा है। जैसे मैं कि डाल दिया और पासवर्ड में डाल रहा हूँ तो आप देखिए सबमिट करने के बाद यहाँ पर लिखा आ रहा है इनवैलिड पासवर्ड। ऐसे में आपको अपने ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर या बीआरसीसी कार्यालय से आपको संपर्क करना है और वहाँ पर जिनका भी नंबर दिया गया है उस पर अपने डाइस कोड और शाला का नाम लिखकर उनको आप मैसेज भेजेंगे। जैसे ही आप मैसेज भेजते हैं वो आपको ओटीपी प्रदान कर देता है, जिससे आप नया रिसेट आप जो है पासवर्ड को कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना है फॉरगेट पासवर्ड पे। यहाँ पे देखिए क्लिक here लिखा हुआ है, इसको क्लिक करेंगे और जैसे ही आप जाते हैं यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड में तीन ऑप्शन आता है, with pin OTP, get pin OTP और फॉरगेट पिन ओटीपी। तो हमको विथ पिन ओटीपी कर ले, कर लेना है, क्योंकि हम पिन जो है हमारे जैसे बीआरसीसी कार्यालय से मैंने प्राप्त कर लिया है। तो यहाँ पर पहले अपना यूडाइस कोड हम लिख देंगे, जिस यूडाइस कोड के बारे में हमको पासवर्ड रिसेट करना है। उसके बाद फिर यहाँ पर जो वहाँ से हमको छह अंकों का ओटीपी मिला हुआ है उस एटीपी को ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करके सबमिट के बटन को दबा देंगे। देखिए जैसे ही मैंने सब्जेक्ट सब, सबमिट के बटन को दबाया, यहाँ पर क्रिएट न्यू पासवर्ड करके ऑप्शन आ जाता है। अब आप अपने हिसाब से यहाँ पर पासवर्ड लिख सकते हैं और क्रिएट का जो ऑप्शन है इसको हम दबा देते हैं। देखिए जैसे ही हमने किया यहाँ पर ऑप्शन आ गया और हम जो है उस स्कूल के मुख्य पेज पर आ गए हैं। इस प्रकार आप जो है अपने आईडी और पासवर्ड को रिन्यू कर सकते हैं या आप जो पासवर्ड भूल गए हैं उसको फिर से आप चालू कर सकते हैं। अब आइए हम शाला सिद्धि के फॉर्म को भरना यदि प्रारंभ करना चाह रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पर यहाँ पर ऑप्शन है, ये देखिए यहाँ पर ऑप्शन है इवैल्यूएशन स्टार्ट, हम यहीं पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करते हैं यहाँ पर चालू हो जाता है हमारा फॉर्म, और आप जो है बारी बारी से इसको फॉर्म भर सकते हैं। तो इस प्रकार आप जो है अपना शाला सिद्धि ऑनलाइन कर सकते हैं। शिक्षक साथियों, आप लोग ध्यान दें, जब भी आप डाटा भरेंगे सबसे पहले आपको सबमिट करना है, उसके बाद नेक्स्ट करना है। इसी प्रकार आप पूरे जितने भी इसमें फॉर्मेट दिए गए हैं, कॉलम्स दिए गए हैं, वो सब आप भर लीजिए। आखिरी में फाइनल सबमिट आपको करना है। जब आप फाइनल सबमिट कर लेंगे तो रिपोर्ट निकालने के लिए देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ये एक आखिरी में जो इवेल्युएशन एंड लिखा हुआ है, वहीं आप जाएंगे नीचे वाले में और यहाँ पर देखेंगे स्कूल सेल्फ इवैल्यूएशन रिपोर्ट, इसको आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपने जितना भी चीज़ भरा हुआ है इस पे वो आ जाता है। देखिए, तो अब इसको आपको यहाँ से पीडीएफ, सेव टू पीडीएफ आप कर दीजिए और ये आपके मोबाइल पर, यदि आप लैपटॉप पे कर रहे हैं तो लैपटॉप पर, कंप्यूटर पर देखिए ये जो है आ जाता है। इसको फिर आप शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप जो है शाला सिद्धि को कंप्लीट कर सकते हैं और रिपोर्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें। धन्यवाद।